Hello guys and welcome back to my channel. मैं हूं Surabhi, Indian girl in Europe. आज जो टाइटल है वो देख के आपको लगा ही होगा कि चलो देखते हैं यार जॉब मार्केट कैसा है germany में। वीडियो उसी के बारे में है कि जॉब मार्केट अभी की सिचुएशन में लाइक कोरोना पेंडेमिक के टाइम पे कैसा है, क्या इफेक्ट क्या इफ़ेक्ट हुआ इंडियंस पे या इंडियन एक्सपैट्स यहाँ पर जो रहते हैं उन लोगों के ऊपर, या जो लोग आने वाले हैं वो, और गवर्नमेंट ने कैसे अनएम्प्लॉयमेंट रेट यहाँ पर डील किया वो। तीन चीज़ों के ऊपर होगा ये टॉपिक। थोड़ा सा रिसर्च किया है वीडियो के ऊपर, तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों से शेयर करना। और स्टार्ट करते हैं हम ये वीडियो। और मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं आप लोगों को बताऊंगी कि एक बार जब हम शिफ्ट करते हैं उसके बाद हमें क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए, पर वो वीडियो जो है वो मैं नेक्स्ट लेके आऊँगी और ये वाला वीडियो अभी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ, जो दो हज़ार आठ में रिसेशन आया था वो आप सब लोगों को याद होगा। रिसेशन के टाइम पे वर्ल्ड वाइड सारी ही कंट्रीज़ जो हैं वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुई थी, और उसके बाद ईयर ऑन ईयर जो germany है वो ग्रो कर रहा था अपने एम्प्लॉयमेंट रेट में। मतलब हर ईयर जो है यहाँ का जो एम्प्लॉयमेंट रेट है वो अच्छा हो रहा था। दो हज़ार उन्नीस जो मैंने एक वीडियो भी बनाया था जब मैंने बताया था ओ वाओ germany में एम्प्लॉयमेंट रेट बहुत अच्छा है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट बहुत कम है। तो दो हज़ार उन्नीस में जो यहाँ का अनएम्प्लॉयमेंट रेट था वो थ्री परसेंट था। थ्री परसेंट नेग्लिजिबल ही होता है हम लोगों के लिए, तीन परसेंट था। पर जब कोरोना पेंडेमिक आई, लाइक दो हज़ार बीस में जब कोरोना पेंडेमिक आई यहाँ पर, और उनका अंदेशा हो ही गया था वर्ल्ड वाइड अब सब कुछ बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल है, तो यहाँ पर भी उसका इफ़ेक्ट देखने मिला। सबसे पहले यहाँ पर क्या हुआ, जो लोग ऑलरेडी ऑन साइट पे थे, ऑन साइट से आए थे लोग यहाँ पर, उनको या तो जाना पड़ा, उनको एक टाइम था पर उनको उससे पहले ही यहाँ से जाना पड़ा। दूसरी चीज़, जो लोग कॉन्ट्रैक्ट पे थे उनका कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया। और तीसरी चीज़, जो लोग परमानेंट एम्प्लॉयज़ थे उन लोगों के साथ भी उन लोगों को देखना पड़ा शॉर्ट टाइम वर्क। तो शॉर्ट टाइम वर्क भी जो है वो यहाँ की जो लार्जर ऑडियंस है, मतलब मोस्ट ऑफ the audience है, उन लोगों ने शॉर्ट टाइम वर्क जो है वो भी देखा यहाँ पर। वो मैं आपको बताती हूँ आगे चल के what is short time work, but हाँ वो भी इन लोगों को करना पड़ा जो कि परमानेंट एम्प्लॉयज़ थे। पर वहीं पर कुछ ऐसी इंडस्ट्री थी, कुछ ऐसे सेक्टर्स थे जो ग्रो कर रहे थे और जो कि बूम पे आ गए थे। germany में ही नहीं, वो शायद वर्ल्ड वाइड ही ऐसा था, पर मैं आपको germany स्पेसिफिक बताती हूँ। पहले मैं एक जोक बताती हूँ। जोक क्या बताती हूँ, जो यहाँ पर हुआ, रियलिटी ही हुई यहाँ पर। जैसे ही गवर्नमेंट ने ऐसा बोला कि लॉकडाउन होने वाला है, तो यहाँ पर जो सबसे पहली चीज़ें जो थी वो स्टॉक आउट हुई या लोगों ने भर भर के ख़रीदी, वो थी टिश्यू पेपर्स, टॉयलेट पेपर्स और किचन पेपर्स। उसका जो डिमांड था वो तीन सौ परसेंट से भी ज़्यादा हो गया। और जो भी ग्रॉसरी स्टोर्स होते हैं या जो भी अपनी जो रोज़ की जो चीज़ें होती हैं खाने पीने की, उसका भी जो डिमांड थी वो एकदम से बढ़ गई, क्योंकि लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा ख़रीदने लगे थे उस टाइम पे। उसके अलावा ई कॉमर्स, जैसे ही सारी दुकानें बंद हुई, लॉकडाउन हुआ, ई कॉमर्स जो है मतलब ऑनलाइन शॉपिंग जो है वो ट्रेंड पे आ गई और लोगों ने बहुत ज़्यादा जो है वो ऑनलाइन शॉपिंग करना स्टार्ट करी। उसकी वजह से जो मार्केट है वो डबल डिजिट्स में भी ग्रो हुआ है, like e commerce company double digit में ग्रो हुई है जो इतने सालों से नेगेटिव में थी। तो हाँ, यहाँ पर ये भी एक चीज़ देखने मिली। तीसरी चीज़ जो कि यहाँ पर ऑलरेडी डिमांड है वो नर्सिंग एरियाज़ में, नर्सिंग एरियाज़ में मैंने आपको पहले भी बताया यहाँ पर डिमांड है, but because of this pandemic यहाँ पर और ज़्यादा रिक्वायरमेंट आ गई, मतलब मेडिकल फील्ड में और बेसिकली नर्सिंग स्टाफ की, जूनियर स्टाफ की एंड ऑल। और जो वेयर हाउस, क्योंकि ई कॉमर्स जो है वो वेयर हाउस से कनेक्टेड है, तो जो वर्कर्स हैं उनकी भी डिमांड बहुत आ गई, जो पिक एंड पैक करें, लॉजिस्टिक में जो काम करें, सप्लाई चेन में जो काम करें, उनकी भी जो रिक्वायरमेंट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई। और जहां हम देख रहे थे कि नर्सिंग एरिया या मेडिकल एरिया में लोग ओवर टाइम कर रहे थे, डॉक्टर्स नर्सेज जो हैं ओवर टाइम कर रहे थे, वहाँ पर भी, और उसके अलावा कुछ एरियाज़ ऐसे थे जहाँ पर ऑफिस से काम करना बहुत ज़रूरी था या फिर आपका जो ऑफिस जाना ज़रूरी था, उस केसेस में लोगों को हंड्रेड परसेंट काम करना पड़ा, शॉर्ट टाइम काम करना पड़ा। मतलब यहाँ पर कुर्ज़रबाइट बोलते हैं, कुर्ज़रबाइट का मतलब ये होता है कि अगर कुछ भी सिचुएशन के कारण आप जॉब नहीं कर पा रहे हो तो उस केसेस में गवर्नमेंट जो है वो आपको सैलरी देगी, जो कि घोषित हो गया था यहाँ पर germany में। And I and I think आप लोगों को पता ही होगा, शायद ये इम्पैक्ट जो है वो आप लोगों को भी हुआ होगा। वहीं पर एक मार्केट ऐसा था जो कि वो स्टूडेंट्स थे जिन्होंने अभी तक प्रोफेशनल फील्ड्स में एंटर नहीं किया था और उन्हें एंटर एंटर करना था, जैसे इंटर्नशिप्स हो गई या फिर जो लोग ट्रेनिंग कर रहे थे उन्हें एक्सपोज़र नहीं मिला कंपनीज़ का, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस थी। ऑनलाइन क्लासेस इस केसेस में जो स्टूडेंट्स नए आए थे जिनका कोर्सेज कम टाइम का था उसमें भी उनकी ऑनलाइन क्लासेस थी, तो जो लोग एंट्री करने वाले थे प्रोफेशनल वर्ल्ड में उन्हें इंटर्नशिप मिलने में प्रॉब्लम हुई या इनिशियल जॉब मिलने में प्रॉब्लम हुई, क्योंकि ऑफ कोर्स मार्केट में जॉब नहीं थी और कंपनीज़ जो हैं वो फिगर आउट कर रही थी कि वो कैसे डील करें इन सारी सिचुएशन से। और इसके बाद भी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में, because two thousand twenty में, में ये स्टार्ट हो गया था कोरोना पेंडेमिक, तो टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में ऐसा बोला था कि यहाँ पर mid of two thousand twenty one तक जो मार्केट है वो अच्छा हो जाएगा germany में और जॉब्स जो हैं वो हंड्रेड के हंड्रेड थाउजेंड से भी ज़्यादा जो हैं वो जॉब्स जो हैं वो मार्केट में आएंगी बहुत सारे एरियाज़ में। लेकिन ऐसा नहीं हुआ because जो कोरोना का टाइम है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया और अभी भी हमें पता है वो ख़त्म नहीं हुआ है। germany में जो लॉकडाउन है, जो फुली लॉकडाउन है, वो कल ही ओपन हुआ है। वो भी मैं ये बोलूँगी कि फुली ओपन नहीं हुआ है, वो बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस के साथ ओपन हुआ है और नवंबर से अभी तक सब कुछ लॉकडाउन में था। तो आप सोचो कितना ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा होगा स्मॉल बिजनेस पे या फिर बड़ी कंपनीज़ पे या फिर गवर्नमेंट पे या सारे ही बहुत सारे एरियाज़ में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ा होगा इस लॉकडाउन का। पर अब मैं आपको ये सारी सिचुएशन बना बताने के बाद जो हुआ टू थाउजेंड ट्वेंटी में, जो अभी टू थाउजेंड ट्वेंटी मिड ऑलरेडी आ गया है, हो रहा है, अब जो जिस एरियाज़ में एक्चुअली डिमांड है germany में वो कौन कौन सा एरियाज़ है। तो नर्सिंग एरियाज़ में यहाँ पर अभी भी डिमांड है और टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर तक डिमांड जो है वो बढ़ेगी, मतलब उसकी जो फ्रिक्वेंसी है वो और ज़्यादा होगी। तो अगर आप इस एरिया में आना चाहते हो तो मैं बोलूँगी ये राइट टाइम है। ऐसा नहीं है कि हर ही जगह जो है वो जॉब्स नहीं है, किसी किसी एरियाज़ में जॉब्स हैं और उसका एक एग्जांपल है नर्सिंग स्टाफ, जूनियर स्टाफ या नर्सिंग में भी जो स्पेशलाइज्ड नर्सेज होते हैं उस एरिया में। और दूसरा सेक्टर जो यहाँ पर डिमांडिंग है अभी के केसेस में वो है वर्कर स्टाफ, वर्किंग स्टाफ। जैसे आप लॉजिस्टिक में पिक एंड पैक करते हो, वेयर हाउस में पिक एंड पैक करते हो, वेयर हाउस का स्टाफ, लॉजिस्टिक वेयर हाउस, क्योंकि वेयर हाउस जो है वो यहाँ पर अभी ओवर टाइम काम कर रहे हैं because of बहुत सारे ऑर्डर्स हैं और उन लोगों को डिलीवर करना है कस्टमर को, तो इस केसेस में भी यहाँ पर जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। अब नेक्स्ट चीज़ आती है कि और किस सेक्टर में अभी यहाँ पर जॉब्स हैं। तो मैं आपको ट्रस्ट मी, आप लोग इस टाइम पे कुछ भी एक ऐसा डिसीज़न मत लेना, because मैं बहुत बार आप लोगों के कमेंट पढ़ती हूँ और मैं देखती हूँ कि आप लोग जॉब सर्च वीज़ा का वेट कर रहे हो कि आपको जॉब सर्च वीज़ा पे यहाँ पर आना है। तो आपका जो प्रोफाइल है उसे देख के ही यहाँ पर आना, क्योंकि इस टाइम पे जो लोग ऑलरेडी एक्सपीरियंस लोग हैं, जिनको यहाँ का एक्सपीरियंस है, उन्हें भी जॉब मिलने में प्रॉब्लम आ रही है। अदर देन कुछ एरियाज़ जो मैंने आपको बताए, लाइक अगर आपका ई कॉमर्स में स्पेशलाइजेशन है तो ऑफकोर्स आपको यहाँ पर जॉब मिल जाएगी। इन केस आप नर्सिंग में हो तो आपको यहाँ पर जॉब मिल जाएगी, या फिर आप वर्किंग स्टाफ है वेयर हाउस में और आपको जर्मन आती है तो आपको जॉब मिल जाएगी। लेकिन इसके अलावा अगर आप कुछ ट्राई कर रहे हो और आप यहाँ पर आ रहे हो तो ये राइट टाइम नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो job market है या जॉब सिचुएशन है वो सही नहीं है। आपको वेबसाइट्स पे जॉब दिखेंगी, बहुत सारी जॉब्स दिखेंगी, आप अप्लाई करोगे लेकिन आपको जो आंसर है वो नहीं आएगा, या फिर आंसर आएगा भी तो भी वो रिजेक्शंस मेल आएंगे। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि एक टाइम है अभी जो टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर बोल रहे हैं, but I don't know because वो सिर्फ एक डेटा है, हमें नहीं पता एकदम से मार्केट बढ़ेगा भी।
हमेशा देखा है जब भी मार्केट गिरा है तो मार्केट एकदम से उभरा भी है। तो हम लोगों को थोड़ा सा वेट करना चाहिए है और उसके बाद ये जितने भी वीज़ाज़ हैं जो आप लोग बोलते हो कि हमें आना है, तब आप अप्लाई करो, क्योंकि अगर आप यहाँ पर आओगे और अभी यहाँ की सिचुएशन सही नहीं है, आपका टाइम वेस्ट होगा, आप जॉब छोड़ के यहाँ पर आओगे और वहाँ वो जो एफर्ट्स हैं आपके और प्लस आपका पैसा भी बहुत खर्चा होगा, वो बिल्कुल भी काम नहीं आएगा। तो जब भी जो नेक्स्ट न्यूज़ होगी मेरे पास जॉब सिचुएशन के ऊपर, वो मैं आपको वीडियो बनाऊंगी। आज की सिचुएशन ये है, फाइनली यहाँ पर जो लॉकडाउन है वो ख़त्म हो गया है। आ, मतलब हंड्रेड परसेंट तो नहीं ख़त्म हो गया, पर स्टोर्स ओपन हो गई हैं बहुत महीनों के बाद। तो अब लगता है कि थोड़ा सा ठीक होगा मार्केट, और जब थोड़ा सा ठीक होगा मार्केट तो ऑफकोर्स जॉब्स भी यहाँ पर आएंगी। तो जैसा भी होगा मैं आप लोगों को वीडियो के थ्रू या अपनी कम्युनिटी टैब के थ्रू, यूट्यूब कम्युनिटी टैब के थ्रू बताती रहूँगी। पर उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा वीडियो और नोटिफिकेशन बेल जो है वो दबानी पड़ेगी, अदरवाइज़ आपको मेरे कम्युनिटी टैब के जो भी पोस्ट हैं वो नहीं दिखेंगे। ये कर लीजिए और फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो कि है कि शिफ्टिंग के बाद क्या क्या करना होता है, उसके ऊपर हम वीडियो बनाते हैं और आपको बताते हैं कि शिफ्टिंग के बाद यहाँ क्या क्या करना होता है। ये वीडियो कैसा लगा, ये बहुत ही टाइम से मैं सोच रही थी वीडियो बनाने के लिए, पर अभी कंपनीज ही फिगर आउट कर रही थी और सब लोग फिगर आउट कर रहे थे कि जॉब मार्केट कैसा है। दो हज़ार इक्कीस मिड आ गया है, अंदेशा था कि सही होगा, नहीं हुआ सही। आ, तो मैंने सोचा कि अब इस पे बना दिया जाए टॉपिक। और ऑफ कोर्स अगर आप ऐसे कोई एरियाज़ में हो जो मैंने आपको बताया और यहाँ पर डिमांड है अभी के केसेस में, तो आप प्लीज़ अप्लाई करो, और नहीं है तो थोड़ा सा वेट करो और नेक्स्ट न्यूज़ पे मैं आपको पक्का बताऊंगी कि यहाँ का जॉब मार्केट कैसा है। जॉब से रिलेटेड और भी कुछ जानना चाहते हो तो ज़रूर कमेंट करो और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.